Hello friends, welcome to Knowledge Hub. टमाटर का उपयोग विभिन्न रोगों में। टमाटर पाचन शक्ति वर्धक। टमाटर बड़ी आंत को ताकत देता है, आंखों के घाव दूर करता है एवं पाचन शक्ति ठीक करता है। टमाटर का निरंतर सेवन करने से कब्ज नहीं होती। चेहरे के काले दाग धब्बे, झाइयाँ व मुहासे। टमाटर का रस 100 ग्राम, गाजर का रस 100 ग्राम, पालक का रस 100 ग्राम, शहद 50 ग्राम या आवश्यकता अनुसार। सभी को मिलाकर प्रातःकाल खाली पेट नित्य पीने से त्वचा के दाग धब्बे, मुहासे, झाइयाँ आदि दूर होकर मुखड़ा टमाटर के समान सुर्ख हो जाता है। मधुमेह के इलाज में टमाटर का उपयोग। इसके लिए टमाटर बहुत लाभदायक है। टमाटर की खटाई शरीर में शर्करा की मात्रा घटाती है। मूत्र में शक्कर जाना धीरे धीरे कम हो जाता है। टमाटर में तांबे की अधिकता होती है, जो रक्त में स्थित लाल कणों को बढ़ाता है। टमाटर भूख बढ़ाता है तथा शक्तिवर्धक है। टमाटर में लोहा दूध से दुगुना होता है। एक बड़ा ताज़ा लाल टमाटर नित्य खाने से व्यक्ति अनेक रोगों से बचा रहता है। टमाटर सौंदर्यवर्धक। टमाटर के रस में नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाकर चेहरे पर लगाएं और इससे चेहरा रगड़कर 15 मिनट बाद धोएं। चेहरा साफ होकर मुलायम व चमकदार हो जाएगा। टमाटर में लोहा अंडे से पाँच गुना अधिक होता है। एक गिलास टमाटर का रस पीने से रक्तहीनता दूर होकर रक्त वृद्धि होती है। चेहरे के काले दाग को मिटाने के लिए टमाटर के रस में रुई या गाज भिगोकर दागों पर अच्छी तरह मलें। इससे काले दाग धब्बे साफ हो जाएंगे। चूना टमाटर में अन्य फल सब्जियों की अपेक्षा अधिक पाया जाता है। चूना हड्डियों को मजबूत बनाता है। दांतों एवं हड्डियों की मजबूती के लिए टमाटर का सेवन बहुत ही ज़रूरी है। फरास के इलाज में टमाटर का उपयोग। एक कप लाल टमाटर के रस में एक चम्मच चीनी मिलाकर नित्य बालों की जड़ों में लगाकर 15 मिनट बाद सिर धोएं। एक सप्ताह में फरास हट जाएगी। Okay friends, thanks for watching this video.